बिहार का फेमस लिट्टी और chokha. Hello good morning friends, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और बहुत ही खुश होंगे। आज है सैटरडे मॉर्निंग और अब मैं सुबह उठने के बाद सबसे पहले मैंने झाड़ू लगा लिया है और अब बच्चे के लिए टिफ़िन तैयार कर रही हूँ। तो आज टिफ़िन में मैं बना रही हूँ bhindipyaazwali, जिसके लिए मैंने आधा किलो भिंडी को धोकर सुखा लिया था रात को ही। और सुबह उठते ही सबसे पहले मैंने भिंडी को छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है और यहाँ दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे और दो हरी मिर्ची, तीन से चार लहसुन की कलियाँ, जिस तेल एक बड़ा चम्मच सरसों का गरम कर लिया था, उसमें लहसुन मिर्च डालने के बाद प्याज को लंबे लंबे टुकड़ों में काट कर उसे दो हिस्सों में कर दिया था और उसे भी हाथ से मसल कर डाल दिया है। इस तरह से प्याज मसल कर डालने से प्याज जल्दी फ्राई हो जाते हैं और प्याज के जो पीसेस हैं ना अच्छी तरह से भिंडी में मिल जाते हैं। तो प्याज को ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का सा ट्रांसकुलेंट करना है, इतना ही प्याज को पकाऊंगी मैं। और जैसे प्याज ट्रांसकुलेंट हो जाएंगे भिंडी ऐड कर दूंगी। दूसरी तरफ मैंने रख दिया है चाय के लिए पानी, और क्योंकि सुबह उठने के बाद गुप्ता जी जब स्कूल छोड़ कर आते हैं बेटे को, तो उसके बाद उन्हें चाय चाहिए होती है। तो एक तरफ गैस पर मैंने चाय भी रख दी है चूल्हे, दूसरे चूल्हे पे, और यहाँ bhindikisabji. और इसके बाद मैं आटा गूंद लूँगी और बेटे के लिए बना लूँगी रोटियाँ, क्योंकि पराठा बहुत कम खाता है ये। और रोटियों पे घी लगा देती हूँ और रोटी ही टिफ़िन में भी ले जाता है और यहाँ नाश्ते में भी वो रोटी ही खाकर जाएगा। स्कूल में अ, मैगी पास्ता वगैरह अलाउड नहीं होता है लंच के लिए, तो इसलिए रोटी और सब्जी ही मैं देना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ और बच्चे आराम से खा भी लेते हैं और इससे पेट भी उनका भरा भरा सा रहता है। और यहाँ कल ना मैं स्कूल की यूनिफॉर्म प्रेस करना भूल गई थी, तो अभी सब सोए हुए हैं और मैंने चाय रख दी है और सब्जी भी हो रही है। जब तक मैंने सोचा चलो यूनिफॉर्म प्रेस कर लेती हूँ। यहाँ पर यूनिफॉर्म प्रेस कर ली, बेटा नहा के आ चुका है, वो रेडी हो चुका है, उसे मैंने चाय नाश्ता दे दिया है और गुप्ता जी को मैंने जगा लिया है। और उठते ही सबसे पहले गुप्ता जी को चाहिए होता है गुनगुना पानी, तो उनके लिए पानी लेकर आ गई हूँ मैं। और बेटे को स्कूल भेज दिया है, गुप्ता जी भी ऑफिस चले गए हैं। मैं नहा चुकी हूँ, पूजा कर ली मैंने। और यहाँ पे अब सबके जाने के बाद ही ना घर की क्लीनिंग होती है कि छोटा सा घर है, फिर इसी में आना जाना और बाहर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो धूल मिट्टी, तो घर की कितनी भी सफाई करो सारा दिन ऐसे लगता है कि पोछा जैसे हमने लगाया ही नहीं है, मिट्टी मिट्टी सी घर में आ जाती है, तो बहुत मतलब माइंड डिस्टर्ब सा रहता है।
तो सारा दिन काम ही नहीं ख़त्म होते हैं इस तरह से। तो अब मैंने घर में अब डस्टिंग करनी है मुझे और बिस्तर वगैरह सही कर लिया है। बेटी दूसरे कमरे में अपनी पढ़ाई कर रही है और यहाँ मैं डस्टिंग कर लूँगी और अभी पोछा ही मुझे आज हाथ से ही लगाना है, क्योंकि मोप का जो हैंडल है, मेरा हैंडल ख़राब हो चुका है और मुझे दूसरा मतलब मोप का हैंडल ख़रीद कर लाना पड़ेगा। उसे मैंने चेक किया था कुछ रिपेयर वगैरह हो जाए, लेकिन नहीं हो रहा है वो, तो मुझे दूसरा ही ख़रीदना पड़ेगा। और ये लोग जब जाते हैं ना स्कूल, ऑफिस वगैरह, तो सभी चीज़ें, तेल, कंघी, क्रीम, सभी चीज़ें ना ऐसे बाहर निकाल कर फैला कर ही चले जाते हैं। तो सभी चीज़ों को दोबारा से मुझे रखना पड़ता है। फिर धूल मिट्टी की वजह से ना रोज़ डस्टिंग करती हूँ, फिर धूल मिट्टी इतनी आ जाती है और वाइट फर्नीचर होने की वजह से काफ़ी नज़र आती है। तो और जब नज़र आती है तो डस्टिंग करने बिना दिल मानता ही नहीं है, मतलब डस्टिंग करना फिर तो ज़रूरी हो जाता है। और यहाँ मुझे लगाना पड़ रहा है पोछा, तो मैं पोछा भी अब जल्दी से लगा ले रही हूँ यहाँ पर, क्योंकि इसके बाद सिर्फ मुझे अब कपड़े धोने हैं। तो कपड़े मैंने आपको पहले बताया था मैं हाथ से धो लेती हूँ, जब ज़्यादा कपड़े होते हैं तो मैं मशीन लगाती हूँ, तो हाथ से ही धो लूँगी मैं कपड़े में। बस दिन के काम ख़त्म कर लिए, बच्चे को स्कूल से ला लिया और स्कूल से लाने के बाद फिर मैंने अपनी वीडियो एडिट की कल की। बस इतना ही समय मुझे मिलता है दिन में। और शाम की चाय पी, चाय पीने के बाद अब डिनर की तैयारी। तो आज बेटी को ना littichokha खाने का मन कर रहा था, फिर जब बच्चों का मन करता है ना फिर ये लगता है कि चलो वही बनाया जाए। तो गली में दुकानों पर सत्तू नहीं थी आज, चने की सत्तू बहुत कम मिलती है, तो चना मिल रहा था तो मैं चना ही ले आई हूँ। तो चने को इस तरह से मसल कर उसके छिलके उतार लिए हैं और छिलकों से अलग करके अब इसे मिक्सर जार में मैं इसे पीस लूँगी, तो चने का सत्तू रेडी हो जाएगा ये। ऐसा होता है ना अक्सर कि गली में दुकानों में सत्तू बहुत कम रखते हैं। और यहाँ मैंने बैंगन ले लिए थे, उस दिन भरता बनाया था, दो बैंगन थे तो एक भरता बना लिया था और एक इस तरह से था, तो फिर मैंने कहा चलो आज चोखा ही बना लिया जाए इसका। तो बैंगन में चीरा लगा लिया है इस तरह से धोकर अच्छी तरह से, और इस तरह से लहसुन की सात से आठ कलियाँ छील ली थी और इस तरह से चीरा लगाया, तीन चार चीरे लगा कर देख ली हैं अंदर, मतलब बैंगन ख़राब तो नहीं है। और लहसुन और हरी मिर्च उनके अंदर डाल दिया है और ऊपर से इस तरह से तेल लगा दिया है बैंगन पर। इससे ना बैंगन अच्छी तरह से सिक जाते हैं और छिलके बड़ी आसानी से निकलते हैं। बस गैस ऑन कर दिया, उसके ऊपर रख दी है जाली और रख देंगे इस तरह से बैंगन। और ये दो टमाटर ले लिए हैं और मैंने ना छोटे छोटे चार पांच आलू भी उबाल लिए हैं चोखे के लिए। तो आलू उबल गए थे, बैंगन भी रोस्ट हो चुके हैं और टमाटर रोस्ट हो चुके हैं, बैंगन हो रहा है अभी रोस्ट। और यहीं पर मैं काट ले रही हूँ लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और प्याज, जिसमें चोखे के लिए भी इस्तेमाल करूँगी और लिट्टी के और चने के सत्तू में भी मैं मिला लूँगी।
तो साथ के साथ सभी काम मैं कर लेती हूँ और इस तरह से ना काम रेडी कर, करने में मुझे कम से कम साढ़े आठ, नौ बज जाते हैं, डिनर रेडी हो जाता है। मतलब साढ़े आठ से नौ हमारा टाइम है डिनर करने का, जब तक सारी चीज़ें तैयार कर, और लिट्टी और चोखा बन रहा है तो साथ में बनेंगे मिर्च वाले प्याज और चटनी, जिसके बिना तो लिट्टी और चोखे का स्वाद अधूरा सा लगता है। तो सभी चीज़ें अभी रेडी कर ली है मैंने, तो आटा लगा ले रही हूँ लिट्टी के लिए, जिसमें नमक और तेल डाल दिया मैंने। और इसका एक आटा हम लगाएंगे, जो पूड़ियों के आटा लगाते हैं उसे सॉफ्ट रखेंगे और रोटी के आटे से सख्त, ऐसा आटा लगाना है। तो जब आटा लगा लिया है मैंने, इसे रेस्ट करने के लिए मैं साइड में रख दूँगी अब। और जब तक मैं चोखा लगा लूँगी, और सबसे पहले मैंने लिट्टी के लिए सत्तू तैयार कर लूँगी। तो चना पीसा था, इसे इस बड़े बर्तन में निकाल दिया है। अब इसी में डाल दिया प्याज बारीक कटे हुए और ये अदरक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दो हरी मिर्च काटी थी जिसमें से इसमें डाल दी है और बाकी मैं चोखे में, और लहसुन बारीक कटे हुए। और ये नींबू ले लिए थे तो आधा नींबू उसके बीज निकाल के इस तरह से उसका रस इसमें डाल दिया है। इसमें भरे मिर्च का अचार, जो लास्ट वीडियो में मैंने littichokha की डाली थी उसमें मैंने बताया था कि बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। सरसों का तेल और भरे मिर्च का अचार बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट्स है, इससे लिट्टी का स्वाद बहुत ही लाजवाब हो जाता है और लिट्टी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो भरे मिर्च का अचार नॉर्मली अचार की शॉप पे मिल जाता है और इसे तो घर पे भी बनाया जाता है। तो यहाँ मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और एक चम्मच सरसों का तेल डालकर इसे मिला लेंगे अच्छी तरह से। और मिलाने के बाद एक बार नमक चेक कर लें कि नमक अगर कम हो तो दोबारा डाल दें। और ये ना बच्चे जब इस तरह मिला लेते हैं तो सूखा ही बच्चे से टेस्ट करने के लिए मांगते हैं, मतलब इतना पसंद आता है खाने में, इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ आज मैं लिट्टी सिकी हुई नहीं बना रही हूँ, आज इस तरह से मैं छनी हुई लिट्टियाँ बनाऊँगी। तो पतीले में पानी गर्म कर लिया है और इस तरह से रोटी के आकार की लोई ले ली, उसे कटोरे का शेप देकर एक चम्मच चने का सत्तू अंदर भर दिया है और उसे इस तरह से हाथों से दबाते हुए लिट्टी का शेप दे दिया है। और जब पानी अच्छी तरह से उबल जाएगा ना, तब हम ये लिट्टियाँ उसमें डाल देंगे। तो इसी तरह से मैं बाकी लिट्टियाँ भी बनाकर तैयार कर लूँगी। और जब पानी में लिट्टियाँ उबलेंगी और जब उसे पाँच से सात मिनट हम अच्छी तरह से उबलने के बाद पानी में से लिट्टियों को अलग करेंगे तो लिट्टियाँ आप देखेंगे ना साइज़ में फूल कर बड़ी हो जाती हैं और इससे ना लिट्टियाँ अंदर तक पक भी जाती हैं और तेल में हम तलते हैं ना उसे तो बहुत अच्छा, मतलब तेल ज़्यादा एब्जॉर्ब भी नहीं करती हैं। और यहाँ बैंगन छीन लिए थे, तो बैंगन अगर आपके छिलके ना उतरे तो आप तुरंत उसे ठंडे पानी से धो दीजिए, छिलके आसानी से उतर जाते हैं। टमाटर के भी छिलके निकाल लिए हैं।
तो मैं तो यहाँ सिलबट्टे पे ही बैंगन का ये चोखा लगा रही हूँ। तो अगर आप के पास सिलबट्टा नहीं, मिक्सर जार का इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो वो पत्थर का इमाम दस्ता आता है छोटा सा, हमारे यहाँ तो इमाम दस्ता ही कहते हैं, आपके यहाँ जो भी कहते हैं उसे, तो वो छोटा सा होता है पत्थर का, अदरक कूट, मसाले, खड़े मसाले कूट लेते हैं, उसी में आप इस टमाटर और बैंगन को भी मैश कर सकते हैं। तो इस तरह से इस छोटे छोटे पीसेस काट कर बस इसे सिलबट्टे पे मैं पीस लूँगी। एकदम फाइन पेस्ट नहीं करना है, बस इसे इस तरह से पीस लिया है मैंने कि हल्के हल्के इसके टुकड़े भी रहें और ज़्यादा साबुत भी ना रहें। और आलू ऑप्शनल है चोखे के लिए, आप चाहें तो डालिए या तो स्किप कर दीजिए, या तो आलू कम मात्रा में डालिए। आलू ना इस चोखे में बहुत अच्छा लगता है और मेरे बच्चों को बहुत पसंद आता है, इसलिए मैं आलू ज़रूर डालती हूँ। तो बस यहाँ पे जो अदरक बाकी बची थी, अदरक, हरी मिर्च और लहसुन, उसे यहाँ चोखे में डाल दिया है, प्याज डाल दी है और ये आलू मैश करके डाल दिया है। और पानी में से निकालने के बाद लिट्टियों को रख दिया साइड में, जब तक ये ठंडी होंगी। इन्हें थोड़ा ठंडा करने के बाद ही तेल में तलें। इससे क्या होता है ना, तेल में चरचराहट की आवाज़ नहीं आती, पानी जो होता है निकल जाता है। और यहाँ चोखे में नमक डाल दिया है और इसमें हरा धनिया और इस चोखे में भी सरसों का तेल ज़रूर डालें। तो एक चम्मच सरसों का तेल डालकर चोखे को अच्छी तरह से मिला लिया है। तो बस चोखा रेडी हो चुका है। अब बस मुझे लिट्टियाँ तलनी है, चटनी पीसनी और प्याज तैयार करना है। तो अभी भी बेटी आई थी किचन में और उसने कहा कि मम्मी मेरे लिए सिकी हुई बना दीजिए। तो बस अब इन को करने के बाद मैं उसके लिए दो चार लिट्टियों को सेक दूँगी जाली पर। तो यहाँ टमाटर ले लिए हैं मैंने चटनी के लिए। तो अभी जस्ट धनिया, हरी और पुदीना मैंने मार्केट से मंगाया था, अभी इसे फ्रिज में रखा भी नहीं है, लेकिन अब चटनी पीसनी है तो मैंने इतना निकाल लिया है। अब इसे साफ़ कर लूँगी लगे हाथ और चटनी बना लूँगी। बाकी की बाद में मैं अच्छी तरह से साफ़ करके फ्रिज में स्टोर करूँगी। तो डिसाइड नहीं था आज मेरा littichokha बनाना, लेकिन सडनली इसका प्लान बन गया। अचानक बेटी ने कहा कि वो littichokha खाना है, तो अब फिर बच्चे जब कहते हैं तो आप समझ ही सकते हैं कि हम, हमारा ध्यान वही रहता है चलो वही बनाया जाए। तो बस मैंने बना लिया। अब मतलब अनप्लान्ड जो था वो डिनर के लिए आज रेडी कर लिया मैंने। तो बस टमाटर में डाल दिया पुदीना। इस तरह ना लाल हरी मिर्च लेकर आई थी, उसमें कुछ मिर्चें पकी हुई थी, तो चटनी में ना ये मिर्चें डालें, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। लहसुन की कलियाँ डाल दी, अदरक छोटे छोटे टुकड़े को मैं काट कर डाल दिया, आधा इंच से भी छोटा टुकड़ा, हरा धनिया डाल दिया, नमक डालकर बस इसे पीस लेंगे। और जब तक लिट्टी ठंडी हो रही है तो प्याज भी मैं कर ले रही हूँ तैयार। तो प्याज इस तरह से ले लिया था, एक बड़ा प्याज, उसे इस तरह से धोकर इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है।
तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। आधा नींबू जो मैंने डाला था चने के सत्तू में, आधा नींबू बचा लिया था तो आधा नींबू यहाँ डाल देंगे। और ये प्याज ना मतलब यकीन मानिए जब लिट्टी के साथ आप खाते हैं ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। थोड़ा सा नमक और हल्की सी लाल मिर्च डालकर बस इस प्याज को थोड़ी देर रख दीजिए। जब तक लिट्टी बनेगी प्याज सॉफ्ट हो जाते हैं। और खाने में ना लिट्टी के मतलब इस प्याज और चटनी के बिना तो लिट्टी अधूरी लगती है। तो मैं तो जब भी littichokha बनाती हूँ तो बच्चे पहले कह देते हैं, मम्मी प्याज और चटनी तो आप रेडी कर लीजिएगा पहले ही। तो बस बाकी लिट्टियाँ में तलने के लिए रख दी मैंने और यहाँ कढ़ाई चढ़ा दी गैस पे, चटनी पीस ली है। और बस जो लिट्टियाँ ठंडी हो गई हैं उन्हें मैं पहले फ्राई कर लूँगी। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हम बनाना कुछ और पहले से डिसाइड करके रखते हैं कि हमें डिनर में क्या बनाना है, लेकिन अनप्लान्ड कुछ और होता है और बन जाता है। तो लीजिए littichokha, चटनी और प्याज तैयार है आज के डिनर में। और मैं इसकी प्लेटिंग करके दिखाती हूँ आपको। ये रख दिया मैंने चोखा और ये चटनी और साथ में प्याज और ये लिट्टी। तो इस तरह से ना तली हुई लिट्टी ज़रूर बनाइएगा, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है और आप दोबारा ज़रूर बनाएंगे। तो एंजॉय कीजिए हमारे साथ ये डिनर हमारा, और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
तो एंजॉय कीजिए फ्रेंड्स आज का डिनर लिट्टी और चोखा के साथ। कैसी लगी रेसिपी प्लीज़ कमेंट्स करके बताइए। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा।